हरे किष्णा तो आज हम आशार शुक्ल एक अदेशी के विशे में चर्चा करने जा रहे हैं है और रही होती कि जार हुए और शुक्ल एक अदेशी के दिन से ही चत्रमा अस्पाराब शुता है और यह एकादेशि जिट भाग्वान को बहुत प्रिय हैं वैसे तो सारी एकादेशि को भाग्वान को विशेश प्रिय शुर्प wszystkie है शास्त्रों में विशे शुप से प्रणुपूराण में सभी एकादेशियों का विस्तार पुर्वक वर्णन किया गया है पुर्ण पुरान के अंदर ये प्रसंग आता है कि महाराज जुदिष्ठिर भागवान सिर्कृष्ण से सभी एकादेशियों के महात्मे के विशय में प्रश्ण करते हैं तो जुदुश्य महाराज जब आशाड शुकले एकादशी के विश्य में भगवान सिकर्ष्ण से प्रश्ण करते हैं, तो उन प्रश्णों का उत्तर देते हुए भगवान सिकर्ष्ण के बताते हैं कि इस एकादशी को शैनी एकादशी भी कहा जाता है, इसको शैनी में शायन करते हैं और जाकते कब हैं जाकते हैं कार्तिक शुक्ल के एकादशी के समय इस दिन जिन से भागवान का एक रूप जो है वो बली महर्याश के पास सुतल लोक में रहता है और दूसरे रूप में दूसरे विस्तार में अपने दूसरे रूप में भागवान जो है वो शीर सागर में शेशनाक की शया पर शयन करते हैं जिन लोगों को शास्त्रों में शद्धा न इसको हमें बहुत असाइन तरीके से समझना चाहिए उदारन के लिए माली जी एक कोई Pradhaan Muntri है देश का तो वो भी रेस्ट करता है वो भी विश्रम करता है वो भी सोता है में देश में कोई कार्य नहीं हो रहा है है छो के वह बिंसकर जो डेपार्ट्मेंट्स वो एट्व और देवताओं के सारे कारी कालाब यो हैं, उसी तरह से इन चार मास में भगवान विष्णों बले ही शयन करते हैं, लेकिन फिर भी भगवारी डिपार्टमेंस हुआं हमेशा कारिक करते रहते हैं, तो सितल बगवान बने एक रूप रहता है, दुसरे रूप से भगवान बक्ति जनननी आचारे शिलेत भक्तिवनाट ठाकोर कहते हैं कि जिस्टार फूरवक वढदन किया गया गरुट पुरान के अंदर गल्ग सहिता में इसका विस्तार कि एक बार गोपियों ने श्रीमतिराधारानी से पुछा कि है श्रीमतिराधारानी आपने इस परकार की है कि आपने स्रीकृष्ण को भी प्रसंद कर दिया है कैसे지 के भानए श्रीक्रिष्ण तो फंशा ह्षोंद स्रीक्रिश्ण को जिस वाषित सकते हैं कैसे स्रीकृष्ण आपकी rookie को अपने वक्ष्ण के वश ciao तहर व्रफ को चाहिए कि एकएज़ का विशेश रूप से अच्छी तरीका से पालन करें और विशेश रूप से जो चतुर मास आने वाला है इसमें भक्त को चाहिए कि बहुत एक अपनी जो इंद्रिय सुख है उसका त्याग करें तपश्या करें और सादर जीवन जिये और भगवान की भक्ति करें, भगवान के नाम का ध्यान को रखजब करें, और इसके पारण का जो समय है, वो प्रातः 6 बच कर 33 मिनिट से 10 बच कर 9 मिनिट तक का है, तो इसी बीच में पारण करना चाहिए, जो भक्त निर्जला रहकर इस व्रत को कर रहे हैं, वो 6 बच कर 33 को इस व्रत को तोड़ सकते हैं, 6 बच कर 33 मिनिट से 10 बच कर 9 मिन तक के बीच में, तो ये एक अधिशी के पारण की विदी है, कहीं सारे विदी विदान शास्तों में दिये गए हैं, लेकिन सबसे महत्पूर्ण बात सारे विदी विदानों में से एक है, इसके बारे में प भगवान से कृष्ण का स्मरण सतत निरंतर कर सकें, कहीं बार लोग एक अधिशी का व्रत करते हैं, या कोई भी इस तरह के व्रत करते हैं, और वो सुचते हैं कि आज तो छुट्टी का दिन है, आज हम व्रत पर हैं, तो कैसे टाइम पास करें, तो उसके लिए कहीं बार ल करें, जादा से जादा भागवान के नाम का किरतन करें, शास्त्रों को गीता भागवज्य सगयन्थों को जादा से जादा पढ़ें, जादा से जादा हम वैष्णों की सेवा करें, भक्तों की सेवा करें, और इस तरह से अपने जीवन को सफ़स बनाएं, आप सभी से प्रा यह सारी सभी लोगों तक बहुती सरलता से पहुन सके हरे क्रिष्णी